हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आज के रोजगार दैनिक समाचार में। तो पहली खबर ये सबसे इंपॉर्टेंट आपके स्क्रीन पर देखने को मिल रही है। बीएड डिग्री मामले में सुप्रीम कोर्ट पहुँचे शिक्षा मित्र। ये एक बहुत बड़ी चुनौती हो चुकी है कि जो दो वर्षों से बीएड धारी प्राइमरी में नौकरी कर रहे हैं उनके ऊपर आफत आने वाली है। अब आफत आएगी या फिर नहीं आएगी ये तो समय बताएगा। फिलहाल यहाँ पर सोशल मीडिया पर ट्रेंड कर रहा है, जो बीटीसी वाले हैं, जो शिक्षा मित्र वाले हैं, वो पैसे एकत्रित करके सुप्रीम कोर्ट पहुँच रहे हैं कि भाई जो एनसीईटी का जो निर्देश है, ठीक है, उसके थ्रू 2018 का उसका बात माना जाए और जो बीएड वाले नौकरी कर रहे हैं उनको बाहर किया जाए। यहाँ पर देखिए मुद्दा मैं कुछ अपनी तरफ से नहीं कहूँगा, मैं सीधे सीधे आपको स्पष्ट करना चाहूँगा। प्रयागराज प्रमुख संवाददाता कक्षा एक से पाँच तक के शिक्षक भर्ती में बीएड डिग्री धारकों को शामिल करने पर एनसीटीई ने 28 जून 2018 को अधिसूचना पिछले महीने 11 अगस्त को सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया। अब यहाँ पर खारिज होने के बाद नए सिरे से कानूनी लड़ाई शुरू हो गई है, जिसमें उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापक भर्ती के तहत चयनित बीएड डिग्री धारकों को बाहर करने की मांग को लेकर शिक्षा मित्रों ने सर्वोच्च न्यायालय में 304 पेज की याचिका दायर कर दी है। शिक्षा मित्रों का कहना है कि जब बीएड धारी उसमें शामिल हुए, वो अधिक अंक कटाप लेकर आए और मेरिट बढ़ गई, जिसकी वजह से हम सब नहीं हो पाए। अगर वो बाहर हुए होते तो मेरिट डाउन जाती और इसकी वजह से हमारा सिलेक्शन हो पाता। हालाँकि अब यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट आगे क्या आदेश देगी ये तो देखने वाली बात है। और वहीं पर इनका ये तर्क है कि प्राथमिक स्तर की टीटी पास हैं, उनहत्तर हज़ार भर्ती के लिए 2019 में आयोजित शिक्षक भर्ती में 40-45 प्रतिशत अंक या फिर अधिक प्राप्त करने वाले जो बत्तीस हज़ार छः सौ उनतीस अभ्यर्थी शामिल थे, लेकिन बीएड डिग्री धारकों के उनहत्तर हज़ार भर्ती में शामिल होने के कारण कटाव बढ़ने के कारण चयन नहीं हो पाया, जिससे शिक्षा मित्रों ने ये ऑब्जेक्शन किया है। तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ा चैलेंज होने वाला है। सामने देखने वाली बात ये है कि आगे क्या होता है वो हम आपको समय-समय पर अपडेट कराते रहेंगे। तो अगर आप चैनल पर ट्रस्ट करते हैं तो सब्सक्राइब करके जुड़े रहें ताकि आपको सही इन्फॉर्मेशन मिल जाए। इसके मैं छोट कर दे रहा हूँ, इसे आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। मेरे द्वारा एक भी बात नहीं कही गई है, जो भी बातें हैं वो टोटल बातें पेपर की न्यूज़ की है। अगली खबर ये रही आपके स्क्रीन पर देख सकते हैं, एक बड़ी खबर आ चुकी है। शिक्षा विभाग की अब बीपीएससी से करार यानी कि तकरार हो चुकी है। क्या है मामला, आइए जानते हैं। शिक्षा विभाग के अब बीपीएससी से ठन गई है। माध्यमिक शिक्षा निदेशक कन्हैया प्रसाद श्रीवास्तव ने मंगलवार को बीपीएससी को पत्र लिखकर शिक्षक अभ्यर्थियों के प्रमाण पत्रों की जांच में शिक्षकों और शिक्षा विभाग के अधिकारियों की तैनाती पर आपत्ति जताई थी। और इसके जवाब में शुक्रवार को बीपीएससी के अध्यक्ष अतुल प्रसाद ने तीखी प्रतिक्रिया व्यक्त करते हुए ट्वीट किया और साथ ही आयोग के सचिव की ओर से जवाबदेही पत्र भी भेजा गया। आयोग के कार्य में हस्तक्षेप नहीं करने से हिदायत दी और शिक्षा विभाग ने दी गई जानकारी। बीपीएससी ने पत्र लिखने के लिए शिक्षा विभाग की धृष्टता करार दिया है और यही नहीं, भविष्य में ऐसी दृष्टिता नहीं करने की चेतावनी दी गई है। तो यहाँ पर मामला गर्म होता हुआ आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये सारी खबरें हैं। और अगली खबर ये रही आपके स्क्रीन पर, एक बड़ी खबर, एडेड महाविद्यालयों में नहीं शुरू हुई बायोमेट्रिक अटेंडेंस। प्रदेश भर में अशासकीय सहायता प्राप्त एडेड महाविद्यालयों में शिक्षक व विद्यार्थियों की बायोमेट्रिक उपस्थिति की व्यवस्था का आदेश होने से एक महीने बाद भी अमल नहीं हो पाया है और उच्च शिक्षा निदेशालय से एक माह पहले इसके लिए आदेश हुए थे, लेकिन अब तक किसी भी महाविद्यालय में बायोमेट्रिक मशीन नहीं लगाई गई है। वहीं पर अगली खबर की बात करें तो मुख्यमंत्री शिक्षुता प्रोत्साहन योजना में तिरासी हज़ार युवा होंगे और प्रशिक्षित डिप्लोमा धारकों के साथ ही स्नातकों को भी अप्रेंटिस का मौका मिलेगा। ये एक बड़ी खबर है युवाओं के लिए। व्यवहारिक प्रशिक्षण देने के लिए शुरुआत की गई मुख्यमंत्री शिक्षुता प्रोत्साहन योजना। तो यहाँ पर ये रिपोर्ट आप देख सकते हैं। और अगली खबर की बात करें दोस्तों तो ये रही आपके स्क्रीन पर। शिक्षक भर्ती के अभ्यर्थियों ने फिर से घेरा निदेशालय और उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती मामले में एक अंक से वंचित रहे अभ्यर्थियों ने शुक्रवार को बारिश के बीच में फिर बेसिक शिक्षा निदेशालय का घेराव किया और पुलिस ने दोबारा इको गार्डन पहुंचाकर उन अभ्यर्थियों को समेट दिया। अभ्यर्थियों ने बताया कि परीक्षा में पूछे गए सवाल को गलत पाए जाने पर उच्चतम न्यायालय ने 9 नवंबर 2022 को एक अंक बढ़ाते हुए मेरिट के निर्देश दिए थे, लेकिन आज तक कार्रवाई नहीं हुई है और एक माह से नियुक्ति की आज में लगातार 32 दिनों से इको गार्डन में धरना प्रदर्शन कर रहे हैं छात्र और ये आपकी स्क्रीन पर दिखाई जा रही है। वहीं पर अगली खबर है कि नर्सरी टीचर ट्रेनिंग और विशिष्ट बीटीसी में 50 अभ्यर्थी अनुत्तीर्ण हो चुके हैं। नर्सरी टीचर ट्रेनिंग डीपीएड और विशिष्ट बीटीसी सेवारत अध्यापक सहित कुछ अन्य परीक्षार्थियों का परिणाम उत्तर प्रदेश के परीक्षा नियामक प्राधिकारी सचिव अनिल भूषण चतुर्वेदी ने घोषित कर दिया है, जिसमें ये रिपोर्ट सामने निकल कर आ रही है। अगली खबर की बात करें तो आयुष्मान, आयुष काउंसलिंग के पहले ही दिन चौदह सौ उनहत्तर अभ्यर्थियों ने कराया पंजीकरण और आयुष कॉलेजों में स्नातक स्तरीय कोर्सेज दाखिले के लिए पहले चरण में प्रवेश की प्रक्रिया शुरू हो गई है। पहले दिन आयुर्वेदिक, होम्योपैथिक और यूनानी कॉलेजों में दाखिले के लिए चौदह सौ उनहत्तर अभ्यर्थियों ने अपना रजिस्ट्रेशन करा लिया है। अभ्यर्थी 10 सितंबर तक ऑनलाइन पंजीकरण और 11 सितंबर से धरोहर राशि जमा कर सकेंगे। बीएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा की काउंसलिंग 15 सितंबर से शुरू होगी और उत्तर प्रदेश बीएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा जेई 2023 का परिणाम घोषित होने के बाद अब काउंसलिंग भी नई तारीख में कर दी गई है। कुछ प्रमुख खबरें आपके स्क्रीन पर जो दिखाई जा रही हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं। एमपीपीसीएस ने जारी किया विज्ञापन राज्य सेवा परीक्षा 2023 के लिए आवेदन की अंतिम तिथि 21 अक्टूबर है और इस ऑफिशियली वेबसाइट पर जाके पूरी डिटेल से जानकारी ले सकते हैं दोस्तों। वहीं पर ईआईजी में रोजगार है छियालीस पदों के लिए सहायक कमांडेंट के पदों पर अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो आप यहाँ से आप आवेदन कर सकते हैं। केंद्रीय भंडारण निगम संभावनाएं हैं एक सौ तिरपन पदों के लिए अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो आप इस वेबसाइट से आवेदन कर सकते हैं। डीआरडीओ में आईटीआर के पद खाली हैं, अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो ये ऑफिशियल वेबसाइट आपके स्क्रीन पर देखने को मिल रही है। साथ में यहाँ पर आप देख सकते हैं ये भी आपसे ऑफिशियल वेबसाइट है आर ई सी लिमिटेड में तेरह पदों के लिए आवेदन कर सकते हैं इस वेबसाइट से।
सो, दोस्तों आपको ये बुलेटिन कैसी लगी कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिए और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों मिलते रहेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Take care, good bye.